मुंगेर मंडलकारा में बजी पगली घंटी, कैदियों में मचार कंप, जेल परसासन ने परजिनों को मुलाकाती से रोका, अफरात अफरीका बना माहूल द्रसल मुंगेर मंडल कारा में आज रभीवार को अचानक पगली गंटी बच जाने के बाद जेल परसासंज लेकर कैदियों के बीच कुछ देर के लिए हरकम मच गिया लेकिन कुछ देर के बाद इस्तिती समान ने हो गया जेल अदिक्षा किरन कुमारी ने का कि जेल के अंदर सुरक्षा व्यवस्ता के अलाबा बंदियों के बीच किसी परका के बीबात की इस्तिती से उत्निपटने के लिए मौक डिल कायुजन किया गया था टीम ने बोडी प्रोडेक्टर कीट बहन कर अभ्यास किया शुरू में बंदियों ने सोचा कि कुछ गटना हो गई है लेकिन बाद में सभी को बास्तविक्ता से अफगत कराया गया उन्होंने काया कि किसी भी समय आसाज इस्तिती उत्पण हो सकती है इससे निपटने कोले का जेल प्रबंदा को बोडी प्रोडेक्टर कीट उपलब्द कराये गई थी जेल में किसी भी समय उत्पण होने वाली आसाज इस्तिती से निपटने के लिए जेल पर ससन हमेशा अलट रहते है साथ इसमें पूलिस के जमान भी सामिल थे वहीं जब मौक ड्रिल जेल के अंदर करते हुए जेल के बाहर आये तो मुलाकात करने वाले लोग भी डर गए उन्हें लगा कि जेल के अंदर कुछ गटना हो गई है इसके कानद पच्चास से अधिक मुलाकाती बिना मुलाकात के बापस घर चले गए हवेली करपो निवासी जेल में बंद अपने पड़िनों से मुलाकात करने पहुझे रुकमनी देवी ने बता कि जेल में बंद अपने बेटे के लिए नास्ता और जरूरी सामान लेकर आये थी अचानक प्रगली घंटी बच जाने की सुचना के बाद किसी को मिलने नहीं दी गई अब बापस जा रही हूँ वही जेल अधिक्सर किरन कुमारी ने बता कि मौक डिल की सुचना दो दिन पहले डियाम एसपी और कोतवाली थाना को दी गई थी बताया कि जेल के अंदर सुच्चा वश्ता को लेकर महिने में एक बार यह मौक डिल की जाती है क्या पोले काम लोगका भूला कि जेए बाहर जीए बाहर जीए भी ने मुलाकती ने होगा अच्छा कौन बोला बाहर सभी अंदर में है अच्छा को निकाल को तो पूछेने क्या हुआ अंदर में हला हुआ है क्या लगा अंदर दोड़ा है तो कहां साप लोग आई है खाना पाच देने के लिए खाना बें मुलाकाती के लिए कौन है अंदर में आपका खाना तो मतलब जाए कि एसे मतलब दसमा दिन में जाइवे करते को मुलाकाती में लेकिन आज यह करना हुआ है क्या नाम हुआ अपका क्या नाम हुआ अपका कहां घड़वा करता हुआ है